Welcome to DKV tutorial. Dear student, video को स्टार्ट करने से पहले हम आप लोगों को नवरात्रि की शुभकामनाएं देते हैं। आज से नवरात्रि स्टार्ट हो रहे हैं, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एल्डिहाइड और कीटोन की रिएक्टिविटी की और स्टेबिलिटी की, कि एल्डिहाइड में और कीटोन में कौन सा ऐसा कंपाउंड है जो ज़्यादा स्टेबल होता है या फिर कौन ज़्यादा रिएक्टिव होता है। और साथ में हम इस वीडियो में कुछ कन्वर्जन की बात भी करेंगे कि एल्डिहाइड और कीटोन के जो कुछ इंपॉर्टेंट कन्वर्जन पॉसिबल हो सकते हैं जो बोर्ड में आते हैं बार बार, उन कन्वर्जन को भी हम आप लोगों को यहाँ पर कराने वाले हैं। तो वीडियो को जरा फटाफट से पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। ओके, ये है एल्डिहाइड, ओके, और ये है कीटोन। हमने आप लोगों के सामने दोनों लिख दिए, एल्डिहाइड भी लिख दिया, कीटोन भी लिख दिया। सब लोग जानते हो सर, ये जो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो कार्बन से ज्यादा होती है, वही चीज यहाँ पर भी है। तो कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है या फिर इलेक्ट्रॉन रिच है, क्योंकि जब ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, because the electronegativity of oxygen is more than the electronegativity of carbon, तो ये कार्बन कैसा होना चाहिए? तो ये कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होना चाहिए। सिमिलरली इन कीटोन, जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो न्यूक्लियोफाइल आएगा, न्यूक्लियोफाइल इस वाले कार्बन के पास भी आएगा, इस वाले कार्बन के पास भी आएगा। बस आपको ये सोचना है कि कौन सा कार्बन <clears throat> ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और कौन सा कार्बन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। हम सब लोग जानते हैं कि जो Alkyl GROUP होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप का काम करता है, ठीक है। तो कीटोन के पास में दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हैं, बट एल्डिहाइड के पास में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। ओके, आप लिख भी सकते हो ketone have one E D G. Ketone के पास में दो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं, बट एल्डिहाइड के पास में aldehyde have one electron donating group. पक्का, कीटोन के पास में दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है और एल्डिहाइड के पास में एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, तो ये ज्यादा स्टेबल होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट तो है, ओके, लेकिन कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये एरो हमने गलत बना दिया है। ओके, कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, लेकिन इसके पास में दो दो ग्रुप लगे हुए हैं जो इसको इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी प्रोवाइड करा रहे हैं। एल्डिहाइड के पास में क्या है सर, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होना चाहिए। तो आप लिख सकते हो so carbon is more stable, ठीक है। तो ये जो कार्बन है, कार्बन की जगह पे आप लिख सकते हो कीटोन भी लिख सकते हो, so ketone is more stable. यहां पर वन ईडीजी होता है, so aldehyde is less stable. Aldehyde का जो कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, उसके पास में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये ये वाला कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है इन कंपैरिजन विद कीटोन। इसीलिए हम कहेंगे कि सर एल्डिहाइड लेस स्टेबल है और कीटोन मोर स्टेबल है। अब जब कीटोन ज्यादा स्टेबल है तो डेफिनेटली उसकी रिएक्टिविटी कम होगी, ये तो आप सब लोग समझते हो, जो ज्यादा रिएक्टिव होता है उसकी स्टेबिलिटी कम होती है, जो ज्यादा स्टेबल होता है उसकी रिएक्टिविटी कम होती है। तो हम क्या कहेंगे सर, एल्डिहाइड में और कीटोन में कौन ज्यादा स्टेबल है? कीटोन ज्यादा स्टेबल है, एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव है। ओके, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि सर एल्डिहाइड में, या ऐसे रखिए एल्डिहाइड, एक तो रीजन आप ये दे सकते हो, दूसरा रीजन हम बता रहे हैं aldehyde have less steric hindrance. Okay, aldehyde के पास में स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होती है, है ना, हेलो एल्केन हेलो एरीन वाला चैप्टर आप लोगों ने किया हुआ है, वहां पे हमने खूब डिस्कशन किया हुआ है। S N one S N two reaction में, विलियमसन ईथर सिंथेसिस में भी बात की हुई थी। तो यहाँ पर कार्बन के पास में एक बड़ा ग्रुप लगा हुआ है तो इसके पास में स्टेरिक हिंड्रेंस, हिंड्रेंस कम है, लेकिन इस वाले कार्बन के पास में दो दो बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं, तो हम कहेंगे कि सर स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है। स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है तो यहाँ पर जो न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा वो इतना आसानी से नहीं कर पाएगा जितना आसानी से एल्डिहाइड पे कर पाएगा। So nucleophile can attack easily, okay, इसीलिए न्यूक्लियोफाइल आसानी से अटैक कर सकता है। कहां पर? एल्डिहाइड पर। कीटोन पर इतना आसानी से अटैक नहीं होगा जितना आसानी से एल्डिहाइड में हो जाएगा। उसका रीजन क्या है? क्योंकि जो एल्डिहाइड होते हैं उनमें स्टेरिक हिंड्रेंस कम है और जो कीटोन है उसमें स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है। तो ये दो पॉइंट्स के हेल्प से हम आसानी से समझ सकते हैं सर एल्डिहाइड में और कीटोन में कौन ज्यादा रिएक्टिव है और कौन ज्यादा स्टेबल है। ध्यान रखें सर एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि उनमें स्टेरिक हिंड्रेंस कम होती है, कार्बन मोर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, बट कीटोन ज्यादा स्टेबल होते हैं, कम रिएक्टिव होते हैं। रीजन क्या है? दो दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हुए हैं और इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस भी ज्यादा है। ओके, तो अब बात करते हैं कुछ कन्वर्जेंस की। जरा आप लोग जरा फटाफट से इसको राइट कर लो।